हलो दोस्तो आज हम बात करेंगे पाकिस्तान लीग के मैच नंबर बारा के बारे में जो की पेशावर वर्सिज इसलामाबाद के बीच में खेला जाएगा यह मैच 23 फरवरी को शाम के 7 बजकर 30 मिंट पर कराची में खेला जाएगा इस मैच की हम आपको पूरी जानकारी देंगे हम बताएगे कि पेशावर की तरब से इस मैच में कौन खिलाड़ी खेलने वाला है और इस मैच की विनर टीम कौन सी रहने वाली है तो अब बात करेंगे हम टीम में इसलामाबाद की जो इस मैच में खेल सकती है आपने इसलामाबाद की जो इस मैच में खेल सकती है ये सरफ संभावित खिलाडी है जो इस मैच में खेल सकते हैं तो अब बात करेंगे हम टीम पेशावर की जो इस मैच में खेल सकती है ये सरफ संभावित खिलाडी होंगे इस मैच में खेलने वाले तो देखे टीम पेशावर की यह हैं टीम देखी आपने पेसावर की जो इस मैच में खेल सकती है अब आपको पता चल गया होगा कि पेसावर की तरफ से इस मैच में कौन खिलाडी खेलने वाला है और इसलामाबाद की तरफ से इस मैच में कौन खिलाडी खेलने वाला है हम आपको बताना चाहेंगे पाकिस्तान लीग के 11 मुकाबले ओचुके हैं और जिन में से अमारी 10 मैचों की विनिंग टीम जीत चुकी है और शिरफ एक मैच में अमारी रिपोर्ट गलत हुई है तो ऐसी जानकारी के लिए अमारे चैनल के साथ जुड़े रहे और बने रहे और अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में भी बताईए तो अमारी पीछे की वीडियो को भी चेक करके देख सकते हैं पाकिस्तान लीग के 11 मुकावलों में से 10 मैच अमारे पास हुए हैं तो अगर आप अमारे चैनल पर नए हैं तो अमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हर वीडियो को सेर और लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताईए हम आपको बताना चाहेंगे हम आपको जो भी विनिंग टीम देते हैं वह टीम विन हो रही हैं अगर वो टीम विन भी नहीं ओती तो वह मैच में 20 या 25 पैसे जरूर लगती है जिस बात का आपने ध्यान रखना है और अपने दोस्तों को भी बताना है आप अमारे पास मैसिज किया करो कि अमारी वीडियो आपको कैसी लग रही है तो अब हम बात करेंगे पाकिस्तान लीग के मैच नंबर 12 के बारे में तो इस मैच में विनिंग टीम रहने वाली है पेसावर तो ऐसी जानकारी के लिए अमारी नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए तब तक बाई बाई बेस्ट ओफ लग